हलो फेंस कैसे हुआ आप लोग आई होकि आप लोग अच्छे होँगे मैं भी बहुत आच्छी हूं आज में आप लोगों से डारेक्ट पूछ रही हूं कि स्वस्लत है अपने वाइस पीछे नेकeping मेरे कशिर्वीaya कर से हुआ कर देते हैं और आप लोग के साथ मेरा में सुबहां से स्टार्ट करती हूं उनके जाने के बाद डोल मेंसे फोन definitely कि वीडियो जल रहा है न तो बहुत ख़वराहट होती है कि तुमारा काम नहीं होगा जल्दी से तो इसलिए मैं जल्दी उनके सामने अपना व्लॉक में श्टार्ट करती हूं और उनके जाने के बाद जो कुछ करना होता है तो वह मैं अपनों के साथ सेर करती हूं तो चलो जी आज तो चले गए हैं अभी हमाए भगवान की पूजा नहीं हुए है क्योंकि हमने ना यह गंचा रेखी मेरा गीला है अभी बाल खोले हैं सुबह नफसे नहां के आए बाल यह लपेटे थे और तुरंत रसोही में अगए हमने का उनकी टिफिन कर देते हैं और रेडि करेंगे और नास्ता भी करेंगे तो अभी वह आराम जा चुके हो मुझी विल्कुल आराम है तो अभी मैं कर लेती हूं बाद की पूजा और नास्ता करती हूं आप लोगों तो बहुत दिकत हुई मुझे फीवर भी आ गया शात में जुकाम भी अभी भी मेरी नाग बिल्कुल जाम है आवाज ऐसे निकलती है जैसे नाग बन बन कर रही है और पता नहीं कैसे और कुछ भी मैंने उल्टे सिदे काम नहीं की लेकिन फिर भी जैसे इन्वाइट करके रख पूरे साल बिल्कुल ना आए और मैं यहीं जानती हुँ लोग कहते हैं कि पहले साल यह करोगे तो पूरे साल यह करोगे लिगिन मैं ऐसा कुछ भी नहीं और अभी आ गई हूं मैं अपने किचन में तो यह मैंने आटे को ढख दिया था क्योंकि मैंने उनके लिए ही रोटी पाकी की रोटी जो आजकल बहुत बल रही है मैं बहुत बड़ी प्रावलम है अभी जैसे फोन देख लेती हूं सौट वीडियो जो होते ना तो उन गालों को थोड़ा ऐसे गुन गुनाती रहती हूं मुझे अच्छे लगते हैं यह जो सौट वीडियो मोस्क्री वाले होत थी कि करिया करिया रस गुला रसदार राजा जी करिया करिया रस गुला रसदार राजा जी एगो करिये सी लादा एगो करिये सी लादा सलवार राजा जी करिये सी लादा सलवार राजा जी तो मेरे मेरे उपिस जा रहे थे बोल रहे थे सब किनारियों मुझे की जोैंज आब अभी इक पीला मंगा थो यह काला भी चाहिए तो मेरे प्लस जो आउनलाइन ओडर था मुझे करने देते हैं कि नहीं जानते हैं कि अगर मैं सीख गई ना तो घर के सारी पैसे चोपटा भाय रहें गे लाले सब करूंगे नहीं कि दर रहता है कि अगर मैं सीख क्या गई अगर मैंने अपने फोन से और सुरू कर दिया तो जो कुछ अधस्च में बचे रहते हैं घर में बचेंगे तो इसलिए थोड़ा मुझे डापते हैं पने पोन से नहीं कर देक और उनी के फोन से मंगवाती हूँ है और तो हमने एक एलो कलर करें पाप अपने लिए खिशा अधस्क्राइब यह अज़ें पहा है लेकिन अज़ें फोन से पराइब तो और अब बताए कि चलो जब आएगा तो बताना के चलो ठीक है आज आओ चाय पीलो आप लोगी एकदम गरम गरम चाय बनी है और ठंडी में तो जानते हैं अध्रवफली चाय कितनी अच्छी लगते हैं बोजपूरी गाना उनको सर से उपर जाता है वो कभी समझ नहीं पाचे कि क्या क करिया रसगुला आप सारी चीजें इसमें बहुत बढ़ी आती तो इसलिए नहीं कोई दिक्का तोई तोई बोल रहे थे कि जो है बस यह सतुम्हें बहाने है आजाओ आप लोग भी नास्ता गर लो यह हमने बनाया मक्के का साग और नहीं मक्के का साग मक्के की रोटी और एक ग्लास भर के चाय को कि देखे कैसा लगा नास्ता मेरा आजाओ मेरे शाथ में बोलो जी नास्ता मेरा तैयार हो गया अब हम जारे नास्ता करने क्योंकि पेट मेरा एड़्दम चुहे तबाही मजा रख है इस तम भूख लगी है और जब मुझे भूख लग जाते तो मे इसलिए कोई दिक्कत नहीं हुई और यहां पर मेरे बाल नास्ता करते एकदम शूख गय थे तो मुझे खुले बाल बिलकुल अच्छी नहीं लगते आप लोग देखते होंगे मैं ज्यादा खुले बाल नहीं रखती तो मैं जैसे ही मेरे बाल शूख जाते हैं मैं लगा के शोती हूं तो मैंने का हां मुझे जूडा न खुले बस मुझे बाल खुले बिलकुल अच्छे नहीं लगते और यहां पे ना कंबल भी फोल्ड नहीं था तो हम तो पहले रूट जाते हैं लेकिन वह बाद में उठते हैं तो जब उठते हैं ना साड़े आठ बजे त लगी तो यहां पर खाना खाने के बाद मुझे बहुत थेज थन लग गई थी और मैंने स्वर्टर डाल लिया है क्योंकि अभी थन लगी रहती हैं तो कोई काम नहीं होता है तो यहां पर सेटर डालके और यह हमने जो है दो डिबे जब बरतन तो और यह है मेरे किचन के दो तो इसलिए मुझे कुछ न कुछ उसमें डालना पड़ता है तो प्रोटीन डालू या फिर बोन बीटा होल इसकी डालू लेकिन डालना है कि उसकी महक नाए मुझे और यहां पर यह थोड़े बहुत कपड़े पड़े थे इनकी चड़ी बन्याइं और यह किचन के सारे डेस्टर थे छे 7 तो इन सबको फोल्ड करके और फिर इनकी जगा पर इनको रख देती हूँ कि ताकी टाइम से ढूरना न पड़े ऐसे फोल्ड करके न जिनकी जगा है व यह सोफा उतार दो पोछा लगाते टाइम इनको उपर रख देती हूं ताकि यह भीगे ना नहीं तो भीग जाते हैं नीचे से तो बहुत दिक्कत होती है और यहां पर मैंने सोफा भी उतार दिया और साहिड में मैंने मेज भी लगा दी है और इसको कलिन को भीना सोफे के और अपना जूता उतारेंगे और उसके बाद तुरेंत उस कमरे में चले जाएंगे बेट पे टीवी देखना खाना वहीं खाना सब कुछ हुए है लेकिन उसके लिए मुझे डाटना है और यह हम मैट थी सूख गई है इसको भी ले आए हैं इसको भी पता है कि सब पे जब लाएं तो अब इनके लिए पकौडी बना रहा है तो मेरी लिए डईजले भी लाइंगें तो नहीं नोहीं लाते और यहां पर देखिए हम बहुत सारा साख साफ कर रहे हैं इसको इसी टाइम साफ कर लेंगे तो सुबा बनाने में आसानी होगी और अभी हम लोग को खाना हो गया था तो किचन भी मुझे साफ करना था देखो गैस मेरी एकदम चमक गई है मैंने पूरा किचन एकदम धुल के साफ कर दिया है और सारे बरतन हपते में एक बारना मैं रात में ही सारे बरतनों को निकाल के टोकरी से और टोकरी शमेश सब माज के मतलब और धूल के अच्छे से और टाड़ पे लगा देती हूं सुबा तक सब सूख जाते हैं उसके बाद जो है टोकरी में फिर से भरके र बैगन टमाटर का साफ और इसमें हमने लासुन मिर्चा मेथी और हींका तरका देके और उसके बाद जो है बैगन डाल दिया था और टमाटर डाल दिया था जब मेरे बैगन और टमाटर पक गए ना तो हमने फिर उसी में पालक डाल दी जब थोड़ी सी मेरी पालक गल गई और पराठ बना लेते और इसका बहुत अच्छा और भाष्ट बॉत खाने में अच्छा भी लगता बहुत टेश्टी होता है तो चलो जी मिलते हैं अगले ब्लॉक में तब तक के लिए बाइ बाइ अपना बहुत सारा